हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बारिश के मौसम में गर्मा गर्म चाय के साथ खाने के लिए एक कुरकुरा सा स्नैक। फ्रेंड्स, समोसे तो आपने बहुत सारे खाए होंगे, क्या कभी ऐसा samosa खाया है जिसको बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है और झटपट बनकर तैयार हो गया हो? फ्रेंड्स, एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और मैं आपके लिए नई रेसिपी नए तरीके से लेकर आती हूँ। आज की रेसिपी भी बिल्कुल ऐसी है जो बिल्कुल नई है और नए तरीके से मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फ्लावर samosa. खाया है कभी? नहीं खाया ना? चलिए फिर देर ना करते हुए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो Like करें, Share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्लावर samosa बनाने के लिए हम लेंगे बाउल। बाउल में डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, साथ में डालेंगे एक टीस्पून अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। साथ में डालेंगे एक टीस्पून नमक। अब हम डालेंगे दो टेबल स्पून घी या तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब आटे में ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे आटे में इन सब का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। हमें आटे में ये चेक करना है कि जो हमने घी का मोन डाला है वो कम तो नहीं है। हमें आटे की एक लड्डू बना के देखना है। अगर वो लड्डू बन रहा है तो इसका मतलब घी परफेक्ट डाला है, और अगर लड्डू नहीं बन रहा तो आप थोड़ा सा घी और डाल सकते हैं। आटे में सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक डो बनाएंगे। आटे का डो ना ज़्यादा हार्ड होना चाहिए ना ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। बीच का मीडियम साइज़ का डो तैयार करेंगे। ये देखिए डो तैयार हो गया है। अब डो को गीले कपड़े से ढककर 15 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। अब हम लेंगे चार से पाँच उबले हुए आलू। मैंने आलू को पहले ही उबाल लिया था और छिलके उतार लिए थे। अब यहाँ पर हमें आलू को अच्छे से मैश करना है। आप आलूओं को हाथ से भी मैश कर सकते हैं या फिर मैशर से भी मैश कर सकते हैं। और आलू आप छोटे या बड़े किसी भी साइज़ के ले सकते हैं। आलू में गांठें ना रह जाए इसलिए इसे अच्छे से मैश करेंगे। देखिए आलू अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। साथ में एक टेबल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे। इसका फ्लेवर और इसकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। अब हम इसमें एक टीस्पून चाट मसाला डालेंगे। इससे स्नैक बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। आप चाहे तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं। मेरे पास इस टाइम हरा धनिया नहीं था तो मैं स्किप कर रही हूँ। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे आलू में बढ़िया फ्लेवर आएगा। ये जो आलू है ना वो फ्लेवरफुल और टेस्टी बन जाएंगे। ये देखिए आलू में सब चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है। अगर इस टाइम भी आलू के टुकड़े मोटे हैं तो आप इन्हें हाथों से तोड़ लीजिए। अब हम डालेंगे सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है कॉर्नफ्लावर। यहाँ हम तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे। इससे आलू में जो भी मॉइस्चर है ना वो ख़त्म हो जाएगा और आलू का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा।
इससे आलू में नमी नहीं रहेगी, इसलिए आलू में कॉर्नफ्लावर डालना ज़रूरी है। ये देखिए आलू का टेक्सचर कितना बढ़िया आया है, इसी तरीके से हमें चाहिए था। अब हमारे आलू का मसाला या डो, जो भी बोलना चाहे बोल लीजिए, तैयार है। अब हम फटाफट से आटा चेक कर लेते हैं। वैसे भी पंद्रह मिनट हो गए हैं। थोड़ा सा पानी डालकर एक बार फिर से आटे को गूंथ लेंगे और आटे के डो की दो लोइयाँ बनाएंगे। एक लोई को हम पहले यूज़ करेंगे, दूसरी लोई को साइड में रखेंगे। चॉपर बोर्ड पर सूखा आटा डालकर लोई को बेलेंगे। इसे बेलने के लिए सूखा आटा लगता है। अभी हमें इसे बहुत बड़ा बेलना है। ये देखिए, मैं इसकी थिकनेस दिखाती हूँ। ना ज़्यादा मोटी है, ना ज़्यादा पतली है। ज़रूरी नहीं है कि आपको गोल शेप में ही रोटी की तरह बेलना है, आप किसी भी शेप में बेल सकते हैं। हम जो रोटी बनाते हैं ना, उससे थोड़ा मोटा बेलना है। अब इसे फोल्ड करके साइड में रखेंगे और दूसरी आटे की लोई को भी इसी तरीके से बेल लेंगे। ये देखिए, अब हम पहले वाले आटे की लोई की रोटी को लेंगे और इसमें आलू का मसाला जो हमने तैयार किया है भरेंगे। ज़्यादा मसाला नहीं भरना है, ज़्यादा नहीं लगाना है जो कि रोटी ही टूट जाए। मैं स्पैचुला से आटे के मसाले को फैला रही हूँ, आप चाहे तो चम्मच से भी फैला सकते हैं या फिर हाथों से भी फैला सकते हैं। एक बात और, अगर हाथों में आपके आलू चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा तेल लगा लीजिए, उसके बाद भी आलू को फैला सकते हैं। ये देखिए मैं किस तरीके से स्पैचुला से फैला रही हूँ, इसी तरीके से हम फैलाएंगे। मैंने चारों तरफ से फैला लिया है, देखिए एक भी किनारा नहीं बचा है। आलू का मसाला अच्छे से लगा दिया है और स्पैचुला से स्प्रेड कर दिया है। अब हम इसके ऊपर दूसरे आटे की जो रोटी बनाई है वो रखेंगे। इस तरह दबाने से क्या होगा ना कि दोनों रोटी आपस में चिपक जाएगी और बीच में आलू का मसाला रह जाएगा। और किनारों को दबाएंगे। आप देख रहे हैं किनारे खुलने नहीं चाहिए, इसलिए दोनों रोटी के किनारों को अच्छे से दबाएंगे। इस तरीके से ये खुलेगा भी नहीं और आटा बढ़िया से दब जाएगा। अब हम बेलन से इसे फ्लैट करेंगे, हल्के हाथों से फ्लैट करेंगे। इससे आलू का मसाला दूसरी रोटी में चिपक जाएगा। अब हम इसे चाकू से काटेंगे, लंबे शेप में ऊपर से नीचे तक काटेंगे। ये देखिए मैं किस तरीके से काट रही हूँ। इसके ऊपर मैं वर्टिकल लाइन कट कर रही हूँ, उसके बाद हम हॉरिजॉन्टल लाइन से कट करेंगे और फिर इस तरीके से स्क्वायर बॉक्स बन जाएगा। याद रखिएगा इसकी कटिंग के लिए चाकू बिल्कुल शार्प होना चाहिए, तभी इजीली आप इसे काट पाएंगे। आप देख रहे हैं मैं इसे काटती जा रही हूँ और स्क्वायर बॉक्स बनते जा रहे हैं। इन्हीं स्क्वायर बॉक्स के हम अपने स्नैक्स का डिज़ाइन बनाएंगे जो बहुत ही प्यारा लगेगा। ये जो किनारे हैं ना, इसके किनारों को भी हम फ्राई करेंगे। इस किनारों की कोई शेप तो नहीं बन पाएगी, लेकिन इसको हम फ्राई करेंगे, ये भी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब एक स्क्वायर बॉक्स उठाएंगे, स्क्वायर शेप को दो तरफ से उठाना है और चिपकाना है, फिर उल्टी साइड से भी मोड़ कर फोल्ड कर देना है। आप ध्यान से देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ। फ्रेंड्स, इसकी शेप बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और बहुत ही ईजिली ये बनकर तैयार हो जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा crispy और कुरकुरे बनते हैं। सभी बॉक्सेस को इसी तरीके की शेप देंगे। मैं एक बार और करके दिखाती हूँ।
ये देखिए, बन गया फ्लावर samosa. अगर आपको मठरी खाना पसंद है तो ये स्नैक आपको बहुत ही पसंद आएगा। एक बार इस तरीके से ये डिज़ाइन के फ्लावर समोसे बनाकर देखें। लीजिए, सारे फ्लावर समोसों के डिज़ाइन बनकर तैयार है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। कढ़ाई में तेल पहले ही गरम कर दिया था। पहले इसे हाई फ्लेम पर एक एक करके डालेंगे और लो मीडियम फ्लेम पर हम इसे तलेंगे। जब हम इन फ्लावर समोसों को डालेंगे तो फ्लेम हाई होगी और जब हम इसे तलेंगे तो ये लो मीडियम फ्लेम पर होंगे। अगर हम हाई फ्लेम पर इन समोसों को तल देंगे तो ये समोसे अंदर से नहीं सीखेंगे और बाहर से जल जाएंगे। इसलिए याद रखिएगा, लो मीडियम फ्लेम पर ही इसे तलेंगे, तभी ये अंदर से crispy होंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। फ्रेंड्स, देख रहे हैं आप मैं कैसे कर रही हूँ। सिर्फ एक कप गेहूं के आटे से हमने इतना टेस्टी फ्लावर samosa बना लिया है। आप इसे चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ या फिर केचप के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए, सारे समोसे बढ़िया से सिक गए हैं। अब हम इसे निकालते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। कहीं से भी ये जले नहीं है और ये ऑयल फ्री बने हैं, इसके अंदर ऑयल भी नहीं है। आप देख रहे हैं ये समोसे ऑयल फ्री बने हैं, समोसों ने तेल अब्जॉर्ब भी नहीं किया है और ये देखने में कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लीजिए, तैयार है हमारा गर्मा गर्म फ्लावर samosa. आप इसे केचप के साथ, चाय के साथ या कॉफ़ी के साथ इंजॉय करें। आप भी इस रेसिपी को आज ही बनाकर ट्राई करें। यकीन मानिए, बच्चों या बड़े सभी को ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।